क्लास थर्ड सब्जेक्ट बच्चा आपका हिंदी रिमझिम और इसमें देखिए आज आपका चैप्टर है twelve chapter number twelve page number one hundred three. तो page number one hundred three open कर लीजिए, चैप्टर नंबर ट्वेल्व और चैप्टर का नाम है जब मुझको सांप ने काटा। ठीक है ना? तो इस कहानी में किसी को सांप ने काटा है तो वो अपनी आपबीती सुना रहा है। जब उसको सांप ने काटा था तो उसी पे ये कहानी है, तो ध्यान से इसको सुनिएगा। जब मुझको सांप ने काटा, page number one hundred three. Start करते कहानी। एक दिन मैंने अपने अहाते में एक छोटा सा सांप रेंगते देखा। वह धीरे धीरे रेंग रहा था। मुझको देखते ही देखते वह भागा और वहीं पर पड़े हुए नारियल के एक खोल में छिप घुसकर छिप गया। मैंने पत्थर का एक टुकड़ा उठाया और उससे नारियल के खोल का मुंह बंद कर दिया। उसे लेकर मैं नानी के पास दौड़ गया। ठीक है ना? यहाँ पे क्या कह रहा है कि एक दिन मैंने अपने अहाते में एक छोटा सा सांप देखा। सांप रेंगते हुए देखा। सांप रेंगता है ना, तो वह धीरे धीरे रेंग रहा था। क्या कर रहा था? रेंग रहा था। मुझको देखते ही वह भागा। अब देखा आपने सांप को क्या करता है, जब किसी को देखता है तो वो भागने की कोशिश करता है और जाके कहाँ छुप गया छुप गया नारियल के खोल में घुसकर छिप गया। मैंने पत्थर का एक टुकड़ा उठाया और उसे नारियल के खोल का मुंह बंद कर दिया। ठीक है ना, इसने क्या कर दिया, बंद कर दिया और नारियल को वहीं सांप को वहीं बंद कर दिया। उसे लेकर मैं नानी के पास दौड़ गया। देख रहे हैं, नानी के पास ये सांप लेके गया है और ये सांप इसके हाथ में। आगे देखिए page number one hundred four. मैंने कहा, नानी देखो मैंने सांप पकड़ा है। क्या बोला? देखो नानी मैंने सांप पकड़ा है। नानी चीख उठी, सांप? वह इतना घबरा गई कि लो कि लगा जोर जोर से चीख चीखने पुकारने। ठीक है, नानी जोर जोर से क्या करने लगे, चीखने पुकारने लग गई कि सांप सांप सांप। ठीक है, वह इतना घबरा गई थी, जोर जोर से चीखने पुकारने लगे। नाना ने सुना तो अंदर दौड़े आए। ठीक है, नाना भी दौड़े आए। जब सुना कि सांप सांप की आवाज़ सुनी तो नाना भी दौड़े आए।
जब उन्हें पता चला कि नारियल के खोल के अंदर सांप है तो उन्होंने मेरे हाथ से उसे छीनकर दूर फेंक दिया। ठीक है? नन्ना सांप बाहर निकल आया और रेंगता हुआ पास की झाड़ी में गायब हो गया। नाना ने मुझसे कहा, खबरदार, फिर कभी सांप के पास मत जाना। क्या बोला कि सांप के पास मत जाना, सांप बहुत खतरनाक होता है। तो आप लोगों को भी पता है सांप क्या होता है, बहुत खतरनाक होता है। तो नाना जी ने उसको डांटा कि सांप के पास कभी फिर मत जाना। <clears throat> उसी दिन शाम को मैं एक बर को पकड़ने की कोशिश कर रहा था कि उसने काट खाया। बड़ी ज़ोर से दर्द उठा। मुझे दर्द के कहराते देखकर नानी ने सोचा कि मुझे सांप ने काट लिया। ठीक है ना? तो नानी को क्या लगा? उसको सांप ने, बच्चे को सांप ने काट लिया। मैंने दौड़कर नानी की को उंगली दिखाई, उन्होंने जल्दी से नाना को पुकारा। ठीक है, बच्चे ने क्या किया? नानी को दिखाया तो नानी ने भी नाना को बुलाया कि देखो इसको सांप ने काट दिया। नाना तुरंत दौड़े आए और मेरी उंगली को देखा, जहाँ बर ने काटा था, वहाँ नीला निशान पड़ गया था। वह चोट मुझे गोद में उठाकर बाहर भागे। चट, ठीक है ना, वह कौन? नाना जी मुझे चट से उठाकर गोद में उठाकर भागे। बाग और धान के खेतों को पार करके भागते भागते वो अपने घर से दूर एक छोटी सी झोपड़ी के सामने जाकर रुके। वहाँ पहुँचते ही उन्होंने आवाज़ लगाई, किसको? इनको। ठीक है, तो आगे की कहानी कल सुनाएँगे। इतना ही आपको आज सुना रहे हैं बच्चों, तो इतना आज आपको पढ़ना है, ठीक है ना। जब मुझको सांप ने काटा, तो ये कहानी इतनी आपको आज पढ़नी है, ठीक है ना। तो इस बच्चे को जब पहले जब क्या करता है, ये सांप देखता है तो किस तरीके से इस नारियल के खोल में बंद कर देता है और नानी चीखती है और नाना जी उसको क्या करते हैं, कहते हैं कि तुम्हें सांप को इस तरीके से नहीं पकड़ना चाहिए, सांप क्या होता है, बहुत ख़तरनाक होता है। और एक दिन इसको किसी बर्ड ने काट दिया और नाना नानी को क्या लगा कि इसको क्या कर दिया, सांप ने काट दिया। और वो भागते भागते एक झोपड़ी के सामने रुकते हैं, वहाँ पहुँचते उन्होंने आवाज़ लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए आगे की कहानी आपको कल सुनाएँगे कि आगे क्या होता है, ठीक है, उसको किस चीज़ ने काटा, किस तरीके से वो ठीक होता है। तो आज आपको क्या करना है, यहाँ तक कहानी पढ़नी है और साथ में आपको ये पैराग्राफ यहाँ से और यहाँ तक आपको लिखना है बच्चों। So thank you.